दोस्तो आज की इस वीडियो के निरम बात करेंगे कि अधिकतर छातो का रंग काला ही क्यों होता है दोस्तो अगर आप यह नहीं जानते तो आपको यह वीडियो चुरूर देखना चाहिए क्योंकि यह वीडियो हमाई लिए काफी हेलफुल होने वाला है दोस्तो अगर आप पुराने जमाने को देखोगे तो आप लगवग सबी चाते काले रंग के दिखाए देंगे क्योंकि जब चातो का आविशकार हुआ था तो चाते को काले रंग का ही बनाए गया था और बहुत पुराने समय से हम काले रंगे छाते का ही इसमाल करना है लेकिन आप फेशन और जोरत के अनुसार छाते रंगी रंगे और छोटे बनाए जाने लगे है लेकिन अभी भी जालतों छाते आपको काले रंगे ही दिखेंगे आज के समय बले ही रंगी रंगे चाते अच्छे लगते हो लेकिन आपको बता दे कि काले रंगा चाता खरीदना वेग्यानिक के द्रश्टी से काफी फाइदमन साबित होता है दोसो चाते का काम बारिश और धूप से बचाना होता है बारिश के लिए आप कोई साबी चाता किसी भी रंगा ले सकते हैं लेकिन अगर आप धूप से बसना चाते हैं तो आपको काले रंगा ये चाता देना चाहिए तो काले रंगा चाता किस तरगें से फाइदमन होता है य है भी आपको जान लेना चाहिए दोसों हम सभी जानते हैं कि काला रग गर्मी को अवशोशित करता है और उतनी तीजी से कर्मी को गर्मी से बच जाते हैं दोसों इसके अलावा काला च्छाता स्पूरि से आने वाली घानी कारक अल्ट्रा वॉलि जाते इससे आप अल्टा वलिट किर्णों से खोने वाले तोचा के रोग से बच जाते हैं और साथ साथ दोस्तो काले रंग का एक फायदा यह भी है कि यह बारिश में आसानी से और जल्दी सूख जाता है तो दोस्तो भले ही आप काले चाते को आउट ओफेसल समझते हैं लेकिन यह चाते आपके लिए काफी फायदा बोचाते हैं तो दोस्तो आपको जानकरी कैसे लगे इस वीडियो को लाइक और मिंट्रों के शेयर करके जरोगताईएगा ऐसे इंफ्रमेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब कीजी आज के लिए नहीं ठैके फरवाजी